हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल Rama ki testi recipe में। आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार Khichdi, मटर आलू और दाल डाल के। तो आइए शुरुआत करते हैं बनाने की। ये हमने एक कप से थोड़ा सा कम हमने चावल ले लिया है। किनकी चावल जो होते हैं ना छोटे वाले, वो वाले चावल ले लिए हैं हमने। और एक कप हमने दाल ले ली है। चावल दाल हमने बस उतनी उतनी लिए, एक बराबर, कम ज़्यादा कुछ नहीं लिया है। और ये हमने ग्रीन वाली दाल ली है, जो Khichdi वाली होती है, मूंग की दाल। और हमने अच्छे से इनको पहले बीन लिया था ताकि हम अच्छे से देख लिए इसमें कोई कंकड़ वंकड़ ना हो। तो हमने देख लिया था पहले से अच्छे से। उसके बाद हम इस तरीके से हम मिक्स कर देंगे। ये देखिए हमने मिक्स कर लिया है। अब इसको हम धोएँगे। और कभी आपका मन ना करे कुछ बनाने का खाना वाना, तो ये बहुत ही आसानी से और बहुत ही कम टाइम में आप बना के खा सकते हैं। कुकर को हमने गरम कर लिया है और उसमें एक बड़ा चम्मच हमने ऑयल रिफाइंड डाल दिया है, ऑयल। और उसके बाद हमने दो चुटकी हींग डाल दी है। तो हम Khichdi को हींग से छोकेंगे, उससे हमारी Khichdi में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। ये आधी चम्मच हमने जीरा ऐड किया है। हींग रेड हो जाने के बाद जीरा डाल देंगे और जीरा जैसे हमारा रेड हो जाएगा तब इसमें हम डालेंगे अपने लाल सूखी मिर्च। तीन से चार लाल सूखी मिर्च हमने तोड़ ली थी, छोटे छोटे पीस कर लिए थे। उसके बाद हमने इसे डाल दिया है और इसको भी अच्छे से हम ब्राउन करेंगे। Khichdi में हींग और लाल सूखी मिर्च का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, तो आप भी एक बार ज़रूर डाल के बनाएँ। जैसे हमारी लाल मिर्च थोड़ी सी ब्राउन हो जाएगी तो हम लहसुन डाल देंगे। लहसुन को भी हम अच्छे से ब्राउन करेंगे। लहसुन का भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। बाकी और कुछ ना डालें आप। और आपको अगर मन हो तो आप प्याज व्याज ऐड कर सकते हैं, टमाटर वमाटर, लेकिन मैं ऐसे ही बनाऊँगी सादा सिंपल। ऐसे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप इस तरीके से बनाकर एक बार ज़रूर देखें। लहसुन हमारा अच्छे से ब्राउन हो चुका है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे आलू। तो हमने दो आलू मीडियम साइज़ के कट करके रखे थे, मीडियम साइज़ के पीसेस में। अच्छे से हम मिक्स करेंगे। आलू एक मिनट हो चुका है डाले हुए। अब इसमें हम डाल देंगे एक कटोरी मटर और अच्छे से चला देंगे। मटर और आलू से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इस Khichdi में, तो इस तरीके से एक बार बनाकर आप ज़रूर देखें। उसके बाद दाल चावल हमने अच्छे से धो लिए थे और हम दाल चावल ऐड कर देंगे। अब अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें हम नमक और हल्दी पाउडर ऐड करेंगे।
ये हमने डेढ़ चम्मच नमक ऐड किया है। नमक आप अपने स्वाद अनुसार ऐड करें। और ये आधी चम्मच हमने हल्दी पाउडर ऐड किया है। बाकी हम इसमें और कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। लाल मिर्च पाउडर वगैरह ऐड नहीं करेंगे क्योंकि हमने लाल सूखी मिर्च ऐड करी है, तो इसीलिए हम लाल सूखी मिर्च ऐड नहीं करेंगे। और आपको अगर पसंद हो तो आप हरी मिर्च ऐड कर सकते हैं। और अच्छे से हम मिक्स करेंगे। ये खिचड़ी भले ही सादा सिंपल है और सादा ही सिंपल बनेगी, लेकिन खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा यमी लगेगी। अब इसमें हम साढ़े तीन गिलास पानी ऐड कर देंगे। पानी हमने इसमें साढ़े तीन गिलास ऐड किया है। और अब इसमें हम डाल देंगे अपना कटा हुआ हरा धनिया और अच्छे से मिक्स कर देंगे। और यहाँ पर बस आपको एक काम ज़रूर करना है कि यहाँ पे पानी ऐड करने के बाद आपको थोड़ा सा एक चम्मच में हल्का सा लेके और आपको टेस्ट ज़रूर कर लेना है पानी, क्योंकि बनने के बाद खिचड़ी में अगर आप नमक ऐड करोगे या कुछ भी तो टेस्ट थोड़ा अलग हो जाएगा। और अगर अभी आप टेस्ट करके ऐड कर दोगे, अगर कम होगा ज़्यादा होगा तो आपकी खिचड़ी बहुत अच्छी बनेगी। बस हम आप कुकर लगा देंगे और कुकर हम दो सीटी लगाएंगे और खिचड़ी हमारी एकदम रेडी हो जाएगी झटपट। ये देखिए दो सीटी लग चुकी है और खिचड़ी हम आपको दिखाएंगे। ये देखिए खिचड़ी भी हमारी एकदम रेडी हो चुकी है, आप देख सकते हैं। आप इस तरीके से एक बार बनाकर ज़रूर खाएं, आपको बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी और बच्चों को भी बड़ों को भी बहुत ज़्यादा इसका टेस्ट अच्छा लगेगा। तो सादा सिंपल खिचड़ी को भी अगर हम इस तरीके से बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। और हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं हमारी वीडियो आपको कैसी लगी, ताकि हम आपके लिए और ऐसी आगे अच्छी अच्छी recipe हम आपके लिए लेके आते रहेंगे। जब तक के लिए बाय बाय, एंजॉय करें और कम टाइम में बढ़िया खाना बना के खाएं। जब तक के लिए बाय बाय।